कि आज़ादी के इतने सालों बाद भी अगर देश में लोग ऑक्सीजन की कमी की वजह से जूझ रहे हैं और मर रहे हैं तो इससे शर्मनाक कुछ नहीं होगा। नई बीमारी है, दवाइयाँ इमीडिएट नहीं बन सकती हैं, इमीडिएट सब तक पहुँच नहीं सकती है, समझ में आता है। लेकिन एक ऐसी परिस्थिति जहाँ ऑक्सीजन अस्पतालों को ना मिले, एंबुलेंस को ऑक्सीजन ना मिले, ये बहुत ही शर्मनाक है।
मेरे पास लगभग चार फ़ोन आए और चारों फ़ोन सेम हॉस्पिटल से था, सेम हॉस्पिटल के मरीज़ से, और वो शिफ्टिंग के लिए बोल रहे थे। तो मैंने उनसे इंक्वायरी किया कि ऐसा क्या हो रहा है, तो उन्होंने बोला कि यहाँ ऑक्सीजन ख़त्म हो गया है हॉस्पिटल में और वो लोग डिस्चार्ज कर रहे हैं। हमको सिर्फ आप और खड़ा किया हुआ गाड़ी भी दे दीजिएगा भाड़े पे तो मेरा काम हो जाएगा, मुझे मूवमेंट नहीं चाहिए, मुझे ऑक्सीजन चाहिए।
सो सारे लैब्स की स्थिति भी ख़राब है। जो रिपोर्ट पहले आठ से बारह घंटे में आती थी, अब वही रिपोर्ट तीन तीन दिन तक नहीं आती है। और जो लैब में टेस्ट करने वाले लोग हैं, जो सैंपल्स लेते थे, उनकी भी तबीयत नासाज हो चुकी है, नंबर्स बहुत कम है, इसीलिए घर पे जाकर के सैंपल लेना भी कठिन हो गया है।
आना सफल रहा, अच्छा लग रहा है काम करके, बस स्थिति ख़राब है। <laughs> स्थिति बहुत ही ख़राब है।
सात साल का बच्चा कॉल करके बोल रहा है कि मेरे साथ महिंद्रा क्वांटो गाड़ी में मेरे पापा और मेरे चार लोग थे, वो सभी लोग एक्सीडेंट कर गए हैं। हमारे पास शेरघाटी में एंबुलेंस नहीं थी, शेरघाटी गया के आगे आता है। दीपक ने वहाँ के एसपी को कॉल किया, हमने 102 को एक्टिवेट किया, एनएचएआई की 1033 को एक्टिवेट किया और हमने अल्टीमेटली वहाँ एंबुलेंस और पुलिस दोनों सहायता पहुँचाई और रात के ढाई बजे तक वो पेशेंट गया के एक हॉस्पिटल में भर्ती हो गए थे सभी लोग।
अगर एक सौ एक सौ हाँ एक सौ दो के पास आपके पास बारह सौ एंबुलेंस है पूरे बिहार में, जिसमें से कि 650 एंबुलेंस उनका वर्किंग है, बाकी किसी का खराब है।
नीरज जी, कोई डेटा है सरकार पास कितने एंबुलेंस है पूरे बिहार भर में? ठीक। ये दौर मुश्किलों से भरा हुआ है और इस मुश्किल भरे हालात में आपको ये जानना चाहिए कि पटना में वो कौन से लोग हैं जो आपके लिए काम कर रहे हैं। ये Hanuman App के साथ हनुमान के लिए काम कर रहे लोगों के साथ मेरा दूसरा एपिसोड है और हम यहाँ इसीलिए आए हैं ताकि आपको ये बता सके कि जिस कोविड महामारी के चलते पूरा बिहार परेशान है, उसको टैकल कर रहे हेल्थ वर्कर्स कैसे काम कर रहे हैं। हम यहाँ इसलिए आए हैं ताकि आपको ये बता सके कि जिस कोविड से पूरा बिहार परेशान है, पूरा देश परेशान है, उसी कोविड से टैकल कर रहे दो युवा जो आकर एक दिन मेरे दफ्तर में ये कह रहे थे कि हम हेल्थ का एक चेन बनाना चाहते हैं और सब कुछ ऑर्गेनाइज कर देना चाहते हैं, उन्होंने इसको कितना ऑर्गेनाइज कर दिया। और आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इनके पास फोन आ रहे हैं उन डॉक्टर्स के जिनका कोई आरटीपीसीआर का जांच करने वाला नहीं है। ये शर्म की बात है कि कोई जज इनको फोन कर रहा है और कह रहा है कि हमारा जांच उठवा लीजिए, और खुशी इस बात की है कि ये लोग वो काम कर भी दे रहे हैं। इनका एंबुलेंस चल रहा है कम से कम साढ़े तीन सौ पूरे बिहार में, और उस एंबुलेंस से ये लोगों को ढो रहे हैं। और आखिरी लाइन बोलने के बाद इनके पास जाएंगे कि खास बात यह है कि उस एंबुलेंस में ऑक्सीजन भी ये लोग खुद ही दे रहे हैं, क्योंकि ऑक्सीजन उपलब्ध नहीं है। अब नीरज जी से बात करेंगे। नीरज जी ये बताएंगे कि वो क्या टैकल करते हैं, वो काम कैसे करते हैं, ताकि आपको भी ये मालूम पड़ सके कि इनके काम करने का तरीका क्या है। शुक्रिया ये काम करने के लिए। पहले तो क्या कैसा केस चल रहा है पटना में?
स्थिति पटना की बिल्कुल अच्छी नहीं है। हमने जब शुरू किया था तो हमारा मेन मकसद ये था कि एंबुलेंस की पहुंच को हम सुगम कर सकें, लोगों को जो बहुत लेट से एंबुलेंस मिलता है वो हम सुगम कर सकें। इसके लिए हमने ऐप भी डेवलप किया, सॉफ्टवेयर्स भी डेवलप किए, कॉल सेंटर आप देख रहे हैं एस्टेब्लिश किया। लेकिन अचानक से जो ये कोविड पिछले एक सप्ताह से अपने आक्रामक रूप में आया है और हर घर में आपको दो तीन चार मरीज़ मिलेंगे जो कोविड के हैं। अस्पताल के सारे बेड भर चुके हैं, वो चाहे सरकारी अस्पताल हों, प्राइवेट हॉस्पिटल्स हों, छोटे बड़े सारे हॉस्पिटल के बेड फुल हो चुके हैं और मरीज़ों की संख्या कम नहीं हो रही है। ऐसी परिस्थिति में हॉस्पिटल तक पहुंचना लोगों के लिए कठिन हो गया है। घर वाले भी अपने परिजनों को छूना नहीं चाहते हैं और उसकी वजह से एम्बुलेंस का डिमांड इतना हाई है कि हम लोगों को रोज़ करीबन सौ से अधिक लोगों का ट्रांसपोर्टेशन हम बिहार के अंदर कर रहे हैं।
सौ लोग को एम्बुलेंस रोज दे रहे हैं, मतलब इधर उधर कर रहे हैं सौ लोग।
जी, सौ लोगों को रोज़ एम्बुलेंस से ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं हम लोग।
आरटीपीसीआर कितना कर रहे हैं रोज?
करीब करीब हमारे प्लेटफॉर्म से sixty to seventy samples per day हो रहा है। और अगर आप इन टोटल बात करें तो जिस लैब की कैपेसिटी 300 सैंपल करने की थी, जहां हम टेस्ट कराते हैं, हमारा पार्टनर लैब पैथकाइंड है जहां से टेस्ट कराते हैं, उस वहाँ 3000 से 4000 सैंपल रोज़ गिर रहे हैं। सो सारे लैब की स्थिति भी ख़राब है। जो रिपोर्ट पहले आठ से बारह घंटे में आती थी, अब वही रिपोर्ट तीन तीन दिन तक नहीं आती है। और जो लैब में टेस्ट करने वाले लोग हैं, जो सैंपल्स लेते थे, उनकी भी तबीयत नासाज हो चुकी है, नंबर्स बहुत कम है, इसीलिए घर पे जाकर के सैंपल लेना भी कठिन हो गया है। पहले आप सुनते होंगे कि लोगों को घर से सैंपल ले ले रहे थे, लैब पे आसानी से आरटीपीसीआर टेस्ट, एंटीजन टेस्ट हो रहा था, अभी वो बहुत कठिन हो गया है चूँकि लोग नहीं मिल रहे हैं।
एम्बुलेंस में ऑक्सीजन चाहिए होता है, ऑक्सीजन तो कहीं मिल नहीं रहा है, आप कैसे कर रहे हैं टैकल?
ऑक्सीजन कहीं नहीं मिला, ना अस्पताल में ना एम्बुलेंस में। आज की तारीख में पटना की हकीकत ये है कि मैक्सिमम एम्बुलेंस वाले भी बैठ गए हैं कि हमारे पास ऑक्सीजन नहीं है, हम केवल डेड बॉडीज़ कैरी कर पाएंगे। ये एक बहुत ही दुखद चीज़ है और मैं पर्सनली इस बात से बहुत दुखी हूँ कि आज़ादी के इतने सालों बाद भी अगर देश में लोग ऑक्सीजन की कमी की वजह से जूझ रहे हैं और मर रहे हैं तो इससे शर्मनाक कुछ नहीं होगा। नई बीमारी है, दवाइयाँ इमीडिएट नहीं बन सकती हैं, इमीडिएट सब तक पहुंच नहीं सकती है, समझ में आता है। लेकिन एक ऐसी परिस्थिति जहां ऑक्सीजन अस्पतालों को ना मिले, एम्बुलेंस को ऑक्सीजन ना मिले, ये बहुत ही शर्मनाक है। हमने अपने संसाधनों को जुटा करके अपने पैसे से कुछ एम्बुलेंस के लिए सिलेंडर्स खरीदे हैं, जो कि हम अपने हमारे पैनल पे जो एम्बुलेंसेज हैं, हमारे साथ जो बिजनेस कर रहे हैं, उनको हम सस्ते दामों पे ऑक्सीजन अवेलेबल करा पा रहे हैं, ताकि कम से कम हम पेशेंट को सर्विस दे पाएँ।
एज ए हेल्थ एंटरप्रेन्योर पूरे बिहार में गवर्नमेंट के द्वारा संचालित एक भी ऐसा फैक्ट्री नहीं है जो ऑक्सीजन देता हो, इस पर आपकी राय?
देखिए, बहुत दुखद है, मतलब एज अ हेल्थ एंटरप्रेन्योर क्या as a citizen of India, as a citizen of Bihar भी मुझे लगता है, मेरी जानकारी में तो ऐसा कोई ऑक्सीजन प्लांट नहीं है, ऑक्सीजन जनरेटर प्लांट जो कि सरकार के अधीन हो या सरकारी पैसे से चल रहा हो। और ये बहुत ख़राब स्थिति है। अभी जो जो कुछ मेरे हिसाब से तीन या चार ऐसे जनरेशन प्लांट्स हैं ऑक्सीजन के बिहार में, उसमें भी एक बंद था कुछ कारणों से। सरकार को इमीडिएटली इनकी कैपेसिटी एनहेंस करनी चाहिए। अभी मैंने न्यूज़ में पढ़ा है कि एक दिन में ऑक्सीजन का प्लांट जो है इंस्टॉल किया गया है किसी एम्स में, तो बिहार में भी इस तरीके की कवायद शुरू होनी चाहिए और इमीडिएटली ऑक्सीजन प्लांट्स जो है बड़ी संख्या में बननी चाहिए और लिक्विड ऑक्सीजन का सप्लाई भी बिहार के लिए जो है केंद्र सरकार को करना चाहिए और राज्य सरकार को भी उसके लिए विशेष व्यवस्था करना चाहिए।
सबसे जरूरी सवाल, आपका बेस प्राइस क्या था एंबुलेंस का?
हमारा बेस प्राइस था सेवन हंड्रेड रुपीज़ और उसके बाद पंद्रह रुपये पर किलोमीटर।
हम्म। चल रहे हैं आप उसी पे?
बिल्कुल नहीं चल सकते हैं सर। जो ऑक्सीजन तीन सौ रुपये में भराता था वो ऑक्सीजन आज के डेट में सिलेंडर पंद्रह हज़ार का और प्रति सिलेंडर भराने का कॉस्ट जो है चार हज़ार चार सौ रुपये लग रहे हैं।
पंद्रह हजार।
सो ऐसी एक परिस्थिति में जहां एक एंबुलेंस वाले को सिलेंडर पंद्रह हज़ार रुपये का खरीदना पड़ेगा, वो आपको एक भाड़ा चार सौ सात सौ रुपये में कैसे देगा? सो आज के डेट में पटना के अंदर भी अगर मूवमेंट हो रहा है तो छोटा से छोटा भाड़ा भी ढाई हज़ार तीन हज़ार से कम का नहीं है। और यूजुअली कोई भी एम्बुलेंस जो ड्राइवर है वो प्रत्येक भाड़ा उसका चार सौ रुपये का तो पीपी किट का खर्चा आ जा रहा है, उसके ऊपर ऑक्सीजन का खर्चा है, उसके ऊपर गाड़ी सैनिटाइज खोजता है कस्टमर, जो कि करना भी चाहिए प्रोटोकॉल वाइज। सो एक बार गाड़ी सैनिटाइज करने का चार सौ रुपये का खर्चा आ जाता है। सो मिनिमम दो हज़ार रुपये का खर्चा तो एक बार गाड़ी खुलने का आ जा रहा है। सो कोई भी भाड़ा पैंतीस सौ से पाँच हज़ार से कम का नहीं हो पाता है।
अच्छा, मतलब मेरे मन में से बस रैंडम सवाल आ गया कि ऐसा नहीं हो सकता कि सरकार ये सब काम करे, मतलब जो सैनिटाइज हुआ या पीपी के ड्राइवर को हुआ, क्योंकि वो प्राइवेट हो या सरकारी एम्बुलेंस हो, वो तो काम तो लोग का ही कर रहा है, तो ये लोग पर बोझ पड़ने से बेहतर होता ना कि सरकार अगर ये कर देती तो, मतलब आपका राय पूछने बस हम।
जी, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि सरकार के मिलने से आसान हो सकता है, सरकारी सहायता मिलने से आसान हो सकता है, लेकिन अचानक से जो जो हेल्थ का इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं, मैंने अपने पहले इंटरव्यू में भी कहा था कि हेल्थ का इंफ्रास्ट्रक्चर इतना चरमराया हुआ है, सिस्टम इतना चरमराया हुआ है कि रातों रात उसको रिवाइव करना संभव नहीं है। कोविड को भी हुए एक साल हो गया, लोगों ने बहुत हल्ला किया कि ट्रेन में हमने बना दिया, हॉस्पिटल्स बना दिया, फिर स्कूलों को हॉस्पिटल बना दिया, लेकिन आज की हकीकत यह है कि आप पटना में मोइनुल हक स्टेडियम में चल रहा था, अगर पिछली बार का आपको याद होगा तो कोई एक एनजीओ थी जो 500 बेड का क्लेम कर रही थी कि मैंने बनाया था वहाँ, बट आज की तारीख में इतनी स्थिति खराब हो गई है, ऑक्सीजन तक उपलब्ध नहीं है।
हम्म, वार्ड, कोविड वार्ड, हाँ। हम्म।
बहुत सारे होटल्स हैं जिनको इमीडिएटली कन्वर्ट करना चाहिए ऑक्सीजन डाल के, ताकि लोग कम से कम ऑक्सीजन के भाव में ना मरे।
खुद भी डर लगता है।
बहुत डर लगता है सर, मतलब मैं भी रोज़ घर जाता हूँ, मेरे पिताजी को भी तीन दिन से बुखार आ रहा है। परसों मेरे पिताजी कॉल सेंटर पे आए हुए थे, ये देख के कि हमारा कॉल अचानक से बहुत बढ़ गया है और हमारा फ़ोन शांत नहीं हो रहा है, तो वो वॉलंटियर किए अपनी सर्विस को।
अच्छा,
लेकिन वो आए, यहाँ पे बैठे, उन्होंने पूरे दिन कॉल्स हैंडल किए। जो हमने नए रिक्रूट्स लिए हैं अभी कॉल हैंडल करने के लिए, उनकी ट्रेनिंग भी की। लेकिन मैंने देखी कि उनकी खुद की तबीयत नासाज हो रही है, तो फिर उनको आज मना कर दिया आने के।
खुद भी कॉल लेते हैं आप?
बहुत सारा कॉल लेते हैं। रात में हमारे पास लड़के नहीं थे, अभी संजोग से कल से ही हमारा नाइट शिफ्ट का स्टाफ ज्वाइन किया है। सो मैं, दीपक, संतोष, मेरे पिताजी सब लोग नाइट कॉल्स ले रहे हैं और रात रात भर फ़ोन बज रहे हैं।
दीपक जी फोन लेते हैं आप भी?
बिल्कुल।
क्या बोलते हैं लोग?
बहुत तरह के रिक्वेस्ट आ रहे हैं, मतलब जैसे कल रात का मैं एक घटना बताता हूँ। मेरे पास लगभग चार फ़ोन आए और चारों फ़ोन सेम हॉस्पिटल से था, सेम हॉस्पिटल के मरीज़ से, और वो शिफ्टिंग के लिए बोल रहे थे। तो मैंने उनसे इंक्वायरी किया कि ऐसा क्या हो रहा है, तो उन्होंने बोला कि यहाँ ऑक्सीजन ख़त्म हो गया है हॉस्पिटल में और वो लोग डिस्चार्ज कर रहे हैं। हमको सिर्फ आप खड़ा किया हुआ गाड़ी भी दे दीजिएगा भाड़े पे तो मेरा काम हो जाएगा, मुझे मूवमेंट नहीं चाहिए, मुझे ऑक्सीजन चाहिए। तो बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्टी है यदि मैं देखूँ तो पटना के अंदर आज की डेट में।
हेल्थ का व्यवस्था अगर सिर्फ बिहार का अगर आकलन करने के लिए कहें आपको हम, और अब जब आप ये साफ साफ देख रहे हैं, क्योंकि जब शुरुआत की तो पता नहीं ये देख पाए होंगे कि नहीं, तो क्या बोलेंगे आप इस पर?
अच्छा नहीं है। मैं यदि दूसरे स्टेट से कंपेयर करूँ, मैं तो बिहार बीस साल बाद आया, ठीक है, पर मैं यदि उसको कंपेयर करूँ दूसरे स्टेट से तो बहुत अच्छा तो नहीं है।
आना सफल रहा?
आना सफल रहा, अच्छा लग रहा है काम करके, बस स्थिति ख़राब है। <laughs> स्थिति बहुत ही ख़राब है।
और ये जो मतलब माने कि यहाँ पे आके कॉल सेंटर बना दिए, फोन आता है उठाते हैं, तो ये लगता है कि सरकारों ने मतलब यहाँ के लोगों को सिर्फ ठगा है, और सिर्फ स्वास्थ्य के विषय पर ही बताइए।
मैं तो खुल के बोलूँगा, हाँ बिल्कुल, मुझे मुझे पिछले बीस साल में कोई चेंजेस नहीं लगा।
हनुमान पूरा काम सही से कर रहा है, अपना कर्तव्य निभा रहा है,
बिल्कुल कर रहा है, कर रहा है और करेंगे। और जी बिल्कुल।
करते रहेंगे, धांधली मत करिएगा सर, आपसे ही बोल रहे हैं सर, जितना
बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल नहीं करेंगे प्रशांत जी, आपको आपको ये आश्वासन देते हैं, आज आज से एक साल बाद, आज से पाँच साल बाद हम दिन ब दिन बेहतर होकर निभरेंगे, उभरेंगे।
मैं हो सके।
और मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत जिम्मेदारी से हम यहाँ बैठे हैं। जिस तरीके से हम हम बहुत छोटी सी संस्था हैं अभी और हमारे पास स्टाफ बहुत कम थे, लेकिन जिस तरीके का प्रेशर हमारे ऊपर आया और हम हमारी पॉलिसी में हम नो रिफ्यूज़ल पॉलिसी बोलते हैं, हम किसी को मना नहीं करते हैं। आपको मैं अभी स्क्रीनशॉट्स दिखाता हूँ। शेरघाटी में एक्सीडेंट हुआ रात में एक बजे, एक सात साल का बच्चा कॉल करके बोल रहा है कि मेरे साथ महिंद्रा क्वांटो गाड़ी में मेरे पापा और मेरे चार लोग थे, वो सभी लोग एक्सीडेंट कर गए हैं। हमारे पास शेरघाटी में एंबुलेंस नहीं थी, शेरघाटी गया के आगे आता है। दीपक ने वहाँ के एसपी को कॉल किया, हमने 102 को एक्टिवेट किया, एनएचएआई की 1033 को एक्टिवेट किया और हमने अल्टीमेटली वहाँ एंबुलेंस और पुलिस दोनों सहायता पहुँचाई और रात के ढाई बजे तक वो पेशेंट गया के एक हॉस्पिटल में भर्ती हो गए थे सभी लोग और उनका धन्यवाद का चिट्ठी मेरे पास आया है। सो हमारी एक ही पॉलिसी है कि हम ना किसी को नहीं बोलेंगे। हम एंबुलेंस का और होम डायग्नोस्टिक का आरटीपीसीआर टेस्ट के सैंपल जजेस के, डॉक्टर्स के, बड़े बड़े उद्योगपतियों के हम घर से कलेक्ट कर रहे हैं जहां कोई नहीं जाना चाहता है। हम ना किसी को नहीं बोलेंगे। हमारे पास ऐसे फ़ोन्स भी आते हैं कि सर दवाई क्या खाना है, हमारे पास टेलीमेडिसिन प्लेटफॉर्म नहीं है, हमने दूसरे लोगों के का नाम बताया है, दूसरे टेलीमेडिसिन की सजेशंस दिए हैं कि वहाँ से आप डॉक्टर से सलाह लीजिए। सरकार में जहाँ जो संभव है वहाँ पे हमने उनको भेजा है। हॉस्पिटल में बेड अवेलेबल नहीं है तो हमारा एक लड़का डेडिकेटेड इसी पे बैठा हुआ है कि हर हॉस्पिटल में फ़ोन करके पूछता है कि आपके यहाँ बेड है कि नहीं, और हम वहाँ पे मरीज़ का बेड अवेलेबिलिटी इंश्योर करते हैं। सो हमारी एक ही पॉलिसी है कि हम ना नहीं बोलेंगे, हम जब तक खड़े रह पाएंगे जो संभव हो पाएगा हम इस सिचुएशन से लड़ने के लिए करेंगे और दिन ब दिन बेहतर होकर उभरेंगे।
ज़्यादा समय नहीं लेंगे इन लोगों का, बाकी ये लोग हैं, एक एक लोगों से इनसे बात कर लेते हैं कि कॉल कैसे हैंडल करते हैं। और एक अच्छी बात ये थी इंटरव्यू करने में इनका बहुत पहले आने वाला था, शायद पाँच सात दिन पहले की बात है और उस वक्त तक इतना चरम पर कोविड नहीं था, इनका कुछ इन्वेस्टमेंट वगैरह आया था, लेकिन हिम्मत नहीं हो रही कि इनसे हम कुछ पूछें। इनसे बात करूँ प्रशांत से। प्रशांत नाम है आपका, क्या करते हैं प्रशांत जी आप?
सर मैं यहाँ पे कॉल सेंटर एग्जीक्यूटिव हूँ सर।
मतलब ये क्या होता है हमको समझ में आता बात।
मतलब मैं कॉल यहाँ पे जो पेशेंट एंबुलेंस के लिए कॉल करते हैं ना, तो यहाँ से एंबुलेंस हम लोग बुक करके और डिस्पैच करते हैं।
हाँ हाँ। तो ये बता सकते हैं आप कितना कॉल आया आपको आज?
हाँ, आज हमारे पास जो कॉल आया है सर वो 52 कॉल्स आए हैं।
हम्म। अभी तक।
जी।
और कितना लोगों को सर्व कर दिया आपने?
उसमें से हम लोगों ने 48 कॉल आंसर कर दिया है।
आंसर मतलब कि सर्व कर दिया, उनको एंबुलेंस भिजवा दिया?
एंबुलेंस भिजवा दिए हैं सर।
हाँ, और वो लोग उसमें बैठ गए।
जी।
और ऐसा कितना कॉल हुआ जिसको उठा नहीं पाए आप?
नहीं, ऐसा उठा कभी कभी कुछ पेशेंट होते हैं, चार ऐसे होते हैं कि उनके पास एंबुलेंस गया तब तक वो लोग हड़बड़ाए रहते हैं, कहीं और से एंबुलेंस बुक कर लिए, गाड़ी यहाँ से गया, ड्राइवर खड़ा हुआ है, फ़ोन नहीं उठा रहे, तो कभी कभी ऐसा भी सिचुएशन आ जाता है।
चार हुआ ना? हाँ। हाँ। अच्छा अच्छा। हाँ हाँ हाँ। अच्छा, ड्यूटी कब से कब करते हैं आप?
जी, ड्यूटी हम तो सुबह आठ बजे से लेकर शाम के आठ बजे नौ बजे तक। अभी तो है तो सब कोई को मिला के चलना है, कोई फिक्स टाइम नहीं है।
समझ गए। इससे पहले कहाँ करते थे आप नौकरी वगैरह?
इस इससे पहले हम थे आपको पिरामल स्वास्थ्य बोल के है, 104 कोविड हेल्थ केयर, उसमें थे।
ये कहाँ है, पटने में है क्या?
हाँ, पटना में, बिहार राज्य समिति में।
तो इन लोगों के बारे में कैसे मालूम पड़ा?
ये सर का एक वेबसाइट पे जॉब के लिए आया था, वहाँ से अप्लाई किया था हम लोगों ने।
हाँ। आखिरी सवाल, जो कॉल आता है उसका मतलब हड़बड़ी होता होगा या बात करने का जो शैली होता होगा, उसे क्या समझ पाए हैं कि कैसा है बिहार में हालात?
हाँ हाँ। बिहार में तो हालत बहुत ख़राब है। सबसे बड़ा चीज़ है कि पेशेंट को चाहते हैं कि तुरंत एंबुलेंस के लिए कॉल आए, तुरंत एंबुलेंस आ जाए, लेकिन सरकार के पास इतना व्यवस्था नहीं है। इसी के लिए तो हम लोग की सपोर्ट कर रहे हैं। अगर एक सौ एक सौ हाँ, एक सौ दो के पास आपके पास बारह सौ एंबुलेंस है पूरे बिहार में, जिसमें से कि 650 एंबुलेंस उनका वर्किंग है, बाकी किसी का खराब है।
नीरज जी, कोई डेटा है क्या सरकार के पास कितने एंबुलेंस है पूरे बिहार भर में? ठीक, तो ये आप कैसे मालूम चला कि छह सौ पचासी वर्किंग है आप उधर ही?
क्योंकि मैं पहले काम करता था ना वहाँ पे, हाँ, तो वहाँ से मेरी बात होती थी तो वो लोग बताते थे।
अच्छा अच्छा,
अब वो लोग तो 102 में अभी आप एक टेस्ट कॉल कर लीजिए, बोलिए कि कोविड के पेशेंट है, वो डायरेक्ट मना कर देंगे कोविड पेशेंट हम लेके नहीं जाएंगे, मना कर देंगे को नहीं, लोग कोविड ले ही नहीं जा रहे, सरकार उनको पीपी किट कोई व्यवस्था करके नहीं दे रही, कोई अपना जान जोखिम तो डाल के जाएगा नहीं।
जो छह सौ पचास वर्किंग है वो मना कर देंगे, ऐसा का है? ठीक बोल रहे जी।
तो आप खुद कॉल करके वेरीफाई कर लीजिएगा प्रशांत जी, इस पे हम कुछ नहीं बोलना चाहेंगे।
है।
आप 102 पे कॉल करके देख लीजिए।
अभी लगाते हैं हम लाइव एक सौ दो पे कॉल। लाइए, कहाँ है मेरा फ़ोन? मेरा फ़ोन उधर रखा हुआ है, या कोई फ़ोन दीजिए। अंकित जी अपना फ़ोन दीजिए ना, लीजिए, ये देखिए हम भी लगा दिए।
नया साल कोविड नाइन।
फ़ोन लगा है, रिंग हो रहा है शायद, ये रिंग हो रहा है। और ये एक सौ मतलब सरकारी एम्बुलेंस को फ़ोन। हेलो,
में आपका है मैं सोनल आपके इस प्रकार सहायता कर सकता हूँ।
तो कंकड़बाग में एक मरीज थे, उनको पिकअप करना था कंकड़बाग कांटी फैक्ट्री से। कोविड पॉजिटिव है सर वो।
अच्छा। कोई पॉजिटिव है?
जी, बड़ा अर्जेंट है, बहुत अर्जेंट है सर।
कौन जिला हुआ? आपका नाम सर?
मेरा नाम है prashant rai.
prashant rai.
जी।
prashant rai.
हेलो
आप मरीज के लिए क्या लगते हैं?
सर, मरी, मेरे यहाँ काम करते हैं वो,
अच्छा जिला बताएंगे?
पटना।
अच्छा पटना जिला से। सुनिए सर, ये इसके लिए एंबुलेंस सेवा तो दे नहीं सकती, लेकिन आपको ये जो है ना, ये नंबर दे रहा हूँ, उसके थ्रू वहाँ से आपको सुविधा मिल जाएगा।
सर आप क्यों नहीं सकते सर, बहुत परेशान हैं हम सर।
नहीं नहीं, वो उसी के लिए ही है, कोरोना पेशेंट के लिए ही स्पेशली नंबर दिया गया है, लिख लीजिए।
अच्छा सर, जल्दी जल्दी दीजिए सर, जल्दी दीजिए तो सर, बहुत परेशान है,
हाँ हाँ, लिख लीजिए, जल्दी आपको सर सुविधा मिलेगी।
जल्दी जल्दी बताइए सर।
एक इकसठ
इकसठ
ट्रिपल टू एक सौ नब्बे नब्बे
ट्रिपल टू एक सौ नब्बे नब्बे, थोड़ा मिला लीजिएगा सर, इकसठ ट्रिपल टू एक सौ नब्बे नब्बे।
और दूसरा का नंबर लिखिए, इकसठ ट्रिपल टू एक सौ नब्बे अस्सी।
एक मिनट, इकसठ ट्रिपल टू
एक सौ नब्बे अस्सी।
एक सौ नब्बे अस्सी। आप सर, आप इसलिए नहीं दे सकते हैं क्योंकि आ, आप काम नहीं करते हैं क्या?
नहीं नहीं नहीं, ये स्पेशल कोरोना पेशेंट के लिए ही बनाया गया है ये।
ठीक है सर। आपने देखा साहब ने कहा कि स्पेशल कोरोना पेशेंट के लिए कोई नंबर देगा, उस पर फोन लगा रहे हैं हम, फोन लग रहा है।
डायल किए गए नंबर की जांच कर ली।
अब देख सुन लीजिए, ठीक है,
The number you have dialed is invalid.
इकसठ ट्रिपल टू एक सौ नब्बे नब्बे, इस पे लगा लिए।
Please check the number you have dialed.
और अब साहब में डायल किए हैं इकसठ ट्रिपल टू एक सौ नब्बे अस्सी, इसका भी देख लीजिए आप, ये हमारे नीतीश जी को, और साथ में लानत भेजिएगा आप उनको।
Please check the number you have dialed.
सुनाई दे रहा है आपको सर?
आपके द्वारा डायल किया गया नंबर वैध नहीं है, कृपया नंबर चेक करें।
अब बताइए, अब अगर नीतीश जी आकर ये कहते हैं या उनके स्वास्थ्य मंत्री Facebook पर अपने लिखते हैं कि हमने आईजीएमएस में पचास बेड लगा दिया है, तो ऐसी सरकारों को लानत भेजने के अलावा क्या कर सकते हैं आप? और ऐसी सरकारों को आप कुछ कर भी नहीं सकते क्योंकि आपने इनको चुनकर सत्ता में बिठाया है। और साहब ने देखा कितने अच्छे से कहा कि हाँ एम्बुलेंस मिल जाएगा, कोविड के लिए स्पेशल बनाया गया है, और आपके सामने दोनों नंबर पर फोन लगाया और नहीं लगा।
जी सर बताइए, क्या क्या सेवा चाहिए थी सर बताइए।
जी भैया। एक हमारे पेशेंट एडमिट है वहाँ पे राजेंद्र राजेंद्र नगर के पास है राजेश्वर हॉस्पिटल।
जी।
तो क्या उनको किसी तरह की फूडिंग फैसिलिटी मिल सकती है आप लोगों की तरफ से?
हॉस्पिटल में खाना नहीं मिल रहा है सर?
एक्चुअली उन्होंने इसी नंबर पे, चूँकि वो खुद बात नहीं कर पाए थे तो उन्होंने मुझे इसी नंबर पे बात करने के लिए बोला हुआ है।
अच्छा।
आया था उनके पास नंबर ये हनुमान हेल्पलाइन का।
जी।
तो चूँकि वो खुद अपनी तरफ से हमको दिए हैं बात करने के लिए दिया, इसीलिए मैंने फ़ोन किया था कि ये क्या पूछ
आप आप इस नंबर पे ना अपना पेशेंट का डिटेल्स व्हाट्सएप करिए, मैं हॉस्पिटल वालों से बात करता हूँ कि खाने का क्या प्रॉब्लम है और जो भी पॉसिबल हेल्प होगा सर कोशिश करेंगे करने के।
अच्छा।
आप मरीज़ के कौन लगते हैं?
अ, मैं उनका कलीग हूँ, उनके साथ मैं काम करता हूँ।
जी ठीक है, आप आप इस नंबर पे डिटेल व्हाट्सएप करिए पेशेंट का और मैं देखता हूँ कि मैं क्या मदद कर सकता हूँ, फिर आपको फीडबैक दूंगा।
तो सर उनको खाने की फैसिलिटी अगर मतलब मैं डिटेल आपको दे देता हूँ तो ऐसा दिया जा सकता है आपकी तरफ से?
कर भेजिए ना मरीज़ का डिटेल भेजिए ना, मैं कोशिश करता हूँ। मरीज़ का डिटेल भेजिए।
अच्छा ठीक सर, ठीक सर, ठीक, thank you.
ठीक।
लाइव देखा आपने, सरकारी अस्पताल था ये,
नहीं, एक प्राइवेट हॉस्पिटल है। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि हमारे पास जो कॉल्स आ रहे हैं वो कॉल केवल अब एंबुलेंस के लिए नहीं आ रहे हैं। हमारे पर्सनल नंबर, हमारा टोल फ्री नंबर इतना वाइड स्प्रेड हो गया है कि अभी हमारे पास दवाइयों के लिए, कंसल्टेशंस के लिए, हॉस्पिटल में ऑक्सीजन उपलब्ध कराने के लिए, हॉस्पिटल में खाना देने के लिए, सभी जगह की स्थिति चरमरा रखी है, चाहे प्राइवेट हॉस्पिटल हो, सरकारी
मतलब आपको ऑल इन वन लोग समझ लिया कि आप सब देते हैं।
एक सरकार के हेल्पलाइन की तरह जो है हम काम कर रहे हैं और हमें ये पूरी उम्मीद है कि सरकार का इस पे नज़र जाएगा और जो कुछ भी बेहतर हमारे लिए वो कर सकेंगे, हमारे सपोर्ट के लिए वो करेंगे।
अच्छी बात यह है कि आप वो काम कर भी रहे हैं, सरकार की तरह ही नहीं बोल रहे हैं कि सर कॉल कर लीजिए, कॉल नंबर बंद है।
नहीं, कोशिश तो करेंगे, हर समय आखिरी सांस तक कोशिश करेंगे कि कुछ अच्छा कर पाएँ, लोगों को मदद कर पाएँ। ना नहीं बोलने का प्रशांत पहले भी बताया, नो रिफ्यूज़ल पॉलिसी है।
चलिए, और प्रशांत जी का भी शुक्रिया रहेगा कि भाई साहब ने सरकार का पोल खोलने में थैंक्स बड़ी <laughs> मदद किया हमारी। बाकी हम ऐसे ही घूम रहे हैं, देख रहे हैं लोगों को, इन जैसे लोगों को जो वाकई में शानदार काम कर रहे हैं। अभी के वक्त में जब सरकार ने ये कह दिया कि एंबुलेंस नहीं है, भाई साहब ने कहा नंबर पे कॉल करिए, हमने कॉल किया और आपने देखा कि उस नंबर पे कहा, दोनों नंबर दिया, अस्सी नब्बे जिसमें लास्ट में था उसमें नहीं था। तो इस पर आपको सोचने की जरूरत है और अगली बार जब सरकार को चुनने जाइएगा तो ये सोचिएगा कि आपने किसको चुना है और क्यों। मेरा नाम prashant rai है, आप Janta Junction देख रहे थे, कैमरे के पीछे अंकित शर्मा खड़े हैं, ये हनुमान का ऑफिस है। बहुत बहुत धन्यवाद।